हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं lifestyle with Sangeeta Jha. आज हम बना रहे हैं आटे सा नान, जो बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। इसके लिए मैंने तीन कप आटा लिया है। ये देखिए, मैंने तीन कप इसमें आटा ले लिया। अब मैं एक चम्मच पिसा हुआ शक्कर डाल रही हूँ। आप चाहे तो ऐसे भी शक्कर डाल सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और वन फोर्थ कप के लगभग आपको दही डालना है। और एक चम्मच ऑयल, कोई भी ऑयल, घी जो भी चाहे आप वो डाल सकते हैं। और इसके लिए मैं ना, मैंने यहाँ पे ये इनो का पैकेट लिया है। इसको थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इनो एक्टिवेट हो जाएगा और जिसके बाद हम इनको सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये बहुत ज़्यादा अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा और इनो जो है वो पूरे आटे में मिक्स हो जाएगा। बस यही पर्पस है, उसको डाल के अच्छे से मिक्स करने के बाद ही हम धीरे धीरे पानी डालेंगे और जितना पानी लगेगा उससे आटा गूंद लेंगे। ये देखिए मैंने आटा नरम गूंद लिया है, थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है और इसको आधे घंटे के लिए रख दिया है। आधे घंटे के बाद देखिए आटा बिल्कुल सॉफ्ट और फूल गया है और बहुत ही नरम बना है। आप अच्छे से इसको एक बार फिर से ऐसे मल लीजिए। मलने के बाद अब हम लोई बनाएँगे और उसके बाद नान बनाएँगे। नान आप चाहे गोल शेप में, ट्रायंगल शेप में या जो भी आपको पसंद हो उस शेप में बना सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको बेल लिया है। बेलने के बाद अच्छे से इसके ऊपर पानी लगाएँगे। घी मत, ऑयल नहीं लगाना है, इसमें पानी लगाना है। पानी लगाने के बाद इसमें कलौंजी डालेंगे। आप चाहे तो काला तिल भी डाल सकते हैं। कलौंजी से स्वाद जो है बहुत अच्छा आता है। इसमें मैंने थोड़े से धनिया के पत्ते को भी काट कर डाला। आप चाहे तो थोड़े से लहसुन, गार्लिक भी काट के डाल सकते हैं तो गार्लिक नान बन जाएगा। बट मैं यहाँ पे बिल्कुल सिंपल नान बना रही हूँ। उसको तवे पे डाल देंगे। ये नॉन स्टिक तवा है, आप चाहे तो लोहे की तवा पे बना सकते हैं। ये कढ़ाई या कोई अल्मोनियम के बर्तन या लोहे के तवे पे ही बनाना कोई ज़रूरी नहीं है। इसको हम नॉन स्टिक तवे पे बना रहे हैं। अगर आप लोहे के तवे पे बना रहे हैं तो भी आप घी लगा दीजिए दोनों साइड या बटर जो भी आपको पसंद हो, और अच्छे से इसको चारों साइड से ऐसे दबा दबा के फुला देंगे। ये बिल्कुल फूल जाएगा और एकदम सॉफ्ट नान बनेगा। एक बार आप इस तरह से ट्राई कीजिए, आप देखिए आपका नान भी बिल्कुल ऐसा सॉफ्ट ही बनेगा। अगर हमारा चैनल अच्छा लगता है तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारे चैनल को ग्रो करने में मदद करता है। ये देखिए मैंने एक और नान बनाया है जिसमें मैंने कलौंजी डाली और धनिया पत्ता को डाला, फिर से वापस उसको नॉन स्टिक तवे पे डाल दिया है। दोनों साइड उसमें उसको घी लगा के अच्छे से उलट पलट लेंगे और अच्छे से ये फूल जाता है और बहुत ही टेस्टी नान बनता है। एकदम रेस्टोरेंट जैसा, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने घर पे बनाया है। एक बार आप ज़रूर इस तरह से बना के ट्राई कीजिए। आप चाहे तो मैदे का भी ऐसे बना सकते हैं, लेकिन आटा जो होता है वो हेल्दी होता है, मैदे मैदे से ज़्यादा हेल्दी होता है और ये आराम से डाइजेस्ट हो जाता है, इसलिए लोग आटे का बना हुआ ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आप भी इसको बनाइए और इंजॉय कीजिए। आप ये देखिए हमारा नान जो है वो बनकर तैयार हो गया है और कितना अच्छा लग रहा है। घर में बना हुआ नान इतना ही सॉफ्ट, देखिए कितना सॉफ्ट बना है, सॉफ्ट बना है। और अब इसको हम तोड़ के मैं दिखा रही हूँ। तोड़ने के बाद देखिए ये कितना सॉफ्ट है कि आप इसको एक बार मुंह में डालेंगे और डालते ही ये घुल जाएगा। है ना मज़ेदार नान? तो आप एक बार इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए और अगर आप चाहें तो इसको दाल के साथ, पनीर के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं।